आप सभी का हमारे ऑफिशियली यूट्यूब चैनल में स्वागत है। मैं Manoj Sharma, mathematics and reasoning faculty, आप सभी का अपने ऑफिशियली यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम नंबर सिस्टम पढ़ रहे हैं और नंबर सिस्टम में आज हम बात करेंगे किसकी दोस्तों, फैक्टर्स की। किसकी बात करेंगे हम? हम बात करेंगे आज फैक्टर्स की, गुणनखंड की बात करेंगे, फैक्टर्स, गुणनखंड। देखो ध्यान देना, एक होता है दोस्तों गुणज और एक होता है दोस्तों गुणनखंड। इन दोनों में डिफरेंस क्या है, इन दोनों में अंतर क्या है, देखो ध्यान देना। गुणज का मतलब होता है मेरे भाइयों गुणा करना, जैसे दो मल्टीप्लाई दो, दो दूनी चार, दो तिया छह, दो चौक आठ, दो पंजे दस, दो छिंग बारह, dot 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 infinitive, वो सभी चीजें चलती रहती हैं। लेकिन फैक्टर्स की बात करूं, सपोज that बारह है तो बारह के कितने फैक्टर्स होंगे? तो भाई जो उसमें भाग चला जाएगा, बारह में जिस जिस से भाग चला जाएगा वो उसका क्या कहलाएगा, फैक्टर्स कहलाएगा। कहलाएगा कि नहीं कहलाएगा मेरे भाइयों? ध्यान देना। एक होता है मेरे भाइयों गुणज, एक होता है गुणज जिसको मल्टीप्लाइज बोलते हैं, मल्टीप्लाइज, जैसे दो चार छह आठ दस, dot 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 infinitive तक चलता ही रहेगा। लेकिन मैं इसकी बात करूं मेरे भाई गुणनखंड की, किसकी? गुणनखंड की, फैक्टर्स की बात करूं, किसकी बात करूं मेरे भाइयों? फैक्टर्स की बात करूं। तो जैसे सपोज that बारह है तो बारह के फैक्टर्स क्या क्या हो सकते हैं, ट्वेल्व के फैक्टर्स। तो ध्यान देना, एक ऐसा है फैक्टर्स जो कि यूनिवर्सल है, जो कि सार्वभौमिक सत्य है। वन टू थ्री से भी डिवाइड हो जाएगा, फोर से भी हो जाएगा, सिक्स से भी हो जाएगा और ट्वेल्व से भी हो जाएगा। ट्वेल्व का मतलब फैक्टर्स वन टू थ्री फोर सिक्स और ट्वेल्व। बात समझ में आ रही है आप सभी के? बात क्लियर है यहां तक?
तो गुणनखंड मतलब मल्टीप्लाइज गुणज का मतलब होता है उसके अनंत क्या चलना मेरे भाइयों, मल्टीप्लाई चलना। Two into four into six eight ten twelve fourteen sixteen eighteen dot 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 infinitive. लेकिन मैं फैक्टर्स ज्ञात कर सकता हूं कि इसके फैक्टर्स कितने होंगे। तो मैंने बात करूं बारह के फैक्टर्स की तो one two three four five six, तो इसका मतलब मैं इसको काउंट नहीं कर सकता, लेकिन फैक्टर्स को काउंट मैं कर सकता हूं। बात समझ में आ रही है? तो हमेशा जो आपसे क्वेश्चन पूछेगा एग्जाम्स के अंदर, वो क्या पूछेगा मेरे भाइयों, वो पूछेगा आपसे नंबर ऑफ फैक्टर्स। और फैक्टर्स पूछ सकता है, इवन फैक्टर्स पूछ सकता है, उसके गुणज पूछ सकता है। तो बात समझ में आ रही है आपके? अब ध्यान देना, बिल्कुल बेसिक से क्वेश्चन उठाता हूं और मैं बेसिक बताऊंगा, फिर एग्जाम्स पीरियड टाइम भी बताऊंगा कि एग्जाम्स के अंदर कैसे करना है। ध्यान देना, मैं आपसे बिल्कुल बेसिक सी बात करूं, मैं बात करता हूं आपसे और मैं कहता हूं कि बारह है मेरे भाइयों, क्या है? बारह। तो बारह के क्या क्या होंगे भाई? वन होगा, टू होगा, थ्री होगा, फोर होगा, सिक्स होगा और ट्वेल्व होगा। भाई बारह का फैक्टर एक भी कहलाएगा, क्योंकि भाई ये सार्वभौमिक है, ये यूनिवर्सल है। भाई बारह में एक से भाग देंगे चला जाएगा, दो से भाग देंगे चला जाएगा, थ्री से भाग देंगे चला जाएगा, फोर से भाग देंगे चला जाएगा, सिक्स से डिवाइड करेंगे चला जाएगा, ट्वेल्व से भी चला जाएगा। बात क्लियर है? बात समझ में आ रही है आप सभी के? तो भाई कितने फैक्टर्स हो गए इसके? One two three four five six. तो क्या कहोगे आप? सिक्स हो गए नंबर ऑफ फैक्टर्स। लेकिन बात करूं मैं आपसे, ये तो बिल्कुल क्या था मेरे भाइयों, बिल्कुल बेसिक है, लेकिन एग्जाम्स के अंदर तो इतना टाइम आपके पास होता नहीं है। जब ज्यादा बड़ा क्वेश्चन आ जाएगा फिर कैसे उसको डील करोगे, फिर कहीं ना कहीं प्रॉब्लम वाली बात आपके लिए बन जाएगी मेरे भाइयों। क्या हो जाएगा? प्रॉब्लम हो जाएगी आपको। ध्यान देना मेरे भाइयों। मैं बात करता हूं आपसे एग्जाम्स के अंदर इसको कैसे डील करोगे, फिर उस चीज को ध्यान देना। भाई ये बारह है, इसके या दो तरीका होते हैं, या तो आप फैक्टर्स कर लो या फिर आप प्राइम फैक्टर्स कर लो। तो देखो ध्यान देना, दो छिंग बारह, दो तिया छह और तीन एकन तीन। बात ठीक है मेरे भाइयों? दो छिंग बारह, दो तिया छह, तीन एकन तीन। तो ये क्या हो गया मेरे भाइयों? टू की पावर टू मल्टीप्लाई थ्री की पावर वन। यही हुआ कि नहीं हुआ बताइए मेरे भाइयों, यही हुआ कि नहीं हुआ? तो जब ये एग्जाम्स पीरियड टाइम में ऐसे करना हो तो आप जो भी कोई भी हो उसकी पावर में कितना ऐड कर दीजिएगा मेरे भाइयों, वन ऐड कर दीजिएगा। पावर में घात में कितना जोड़ दो मेरे भाइयों, एक जोड़ दो। तो मेरे भाइयों ध्यान देना, टू प्लस वन ये मल्टीप्लाई वन प्लस वन, तो दो और एक तीन और एक और एक दो, तो तीन दूनी छह। यहां से भी नंबर ऑफ फैक्टर्स मेरे पास कितने आए, सिक्स, और यहां से भी मेरे पास नंबर ऑफ फैक्टर्स मेरे भाइयों कितने आए, सिक्स आए। बात क्लियर हो रही है, बात समझ में आ रही है मेरे भाइयों? ध्यान देना दोबारा से भाई, one two three four five, one two three four six twelve, ये क्या थे कि जो बारह को ये सभी के सभी क्या कर रहे थे मेरे भाइयों, डिवाइड कर रहे थे, मतलब भाग जा रहा था बारह में। तो वो वैसे मैंने किया अच्छा है, लेकिन वो छोटा था जब आपने बता दिया, लेकिन एग्जाम्स के अंदर तो भाई बड़ा भी आएगा छोटा भी आएगा, सब तरीका के क्वेश्चन आते हैं मेरे भाइयों। जिस लेवल का एग्जाम्स है उस लेवल का क्वेश्चन पूछता है। तो आपने ये कर दिया, फैक्टर्स कर लो, या फिर आप चाहते थे तो इसके बारह के क्या करते, प्राइम फैक्टर करते, थ्री इंटू फोर, तो थ्री की पावर वन और इसका टू की मतलब फोर का मतलब टू की पावर टू, वन पावर में वन ऐड करो, one plus one multiply two plus one, तो वन और one two, two plus one three, तो तीन दूनी छह। फिर भी आंसर कितना आ गया मेरे भाइयों, सिक्स आ गया। या तो आप ये मैंने क्या किया था मेरे भाइयों, प्राइम फैक्टर्स किए थे, अभाज्य गुणन। बात ठीक है मेरे भाइयों?
ये तीन तरीका है आपके पास, ये फर्स्ट मेथड, ये सेकंड और ये क्या है मेरे भाइयों, थर्ड मेथड। ये तीन मेथड है आपके पास। ये तो फर्स्ट वाला तो बिल्कुल बेसिक है कि भाई आप भाग देते हुए देख लो, और जो सेकंड है
वो क्या है मेरे भाइयों, बारह, उसके आप फैक्टर्स करिएगा। पहले क्या करो मेरे भाइयों, पहले फैक्टर्स करिएगा, उसके बाद आपकी बात बनेगी। फिर उसके बाद क्या करना है, या फिर दूसरा तरीका है जो क्या है मेरे भाइयों, प्राइम फैक्टर्स, आप उसके प्राइम फैक्टर्स करिएगा, फिर आपकी वहां से बात बन जाएगी। बात क्लियर है मेरे भाइयों, बात समझ में आ रही है आप सभी के यहां तक? बताइए, बात क्लियर हो रही है तो ठीक है। देखो ध्यान देना, अब एक चीज मुझे बताओ, ये जो आपके लिए फैक्टर्स किए हैं ये आपने सही किए गलत किए, इसका भी मैं प्रूफ कर दूंगा। ध्यान देना, प्रूफ कैसे करेंगे, इधर ध्यान दो भाई। यहां से जो निकला था वो क्या निकाला था, थ्री की पावर वन और टू की पावर टू, यही निकाला था, नहीं निकाला था? बताइए मेरे भाइयों, बताइए। तो देखो ध्यान देना, थ्री की पावर वन के क्या क्या फैक्टर्स होंगे मेरे भाइयों, थ्री की पावर जीरो और थ्री की पावर वन, यही होगा कि नहीं होगा? बताइए मेरे भाइयों, होगा कि नहीं होगा? और जो सेकंड है क्या, टू की पावर टू, इसका क्या होगा, टू की पावर जीरो, टू की पावर वन और टू की पावर टू।
वो यहां तक प्रॉब्लम मेरे भाइयों बताइए। मैं आपको रिवर्स करके दिखा रहा हूं, जो फैक्टर्स किए हैं वो यहां से कैसे फैक्टर्स दोबारा से मुझे मिल जाएंगे, वो ध्यान देना आप एक चीज भाई, क्योंकि थ्री की पावर वन, टू की पावर टू, थ्री की पावर वन को कैसे करेंगे भाई, थ्री की पावर जीरो और थ्री की पावर वन। टू की पावर टू कैसे करेंगे भाई, टू की पावर जीरो, टू की पावर वन और टू की पावर टू। बात ठीक है। अब इनका क्या कर दो आप मेरे भाइयों, मल्टीप्लाई कर दो भाई। टू किसी की पावर जीरो हो, एक्स की पावर जीरो, इनका मान क्या होता है मेरे भाइयों, वन होता है इसका मान। किसी की भी पावर जीरो हो उसका मान मेरे भाइयों क्या होता है, उसका मान वन होता है। बात क्लियर है? तो ध्यान देना आप एक चीज यहां से ध्यान देना भाई, इस जीरो का भाई वन का वन में करेंगे वन हो गया, फिर वन का टू में करेंगे भाई टू हो गया, ये तो वन ही है ना भाई, और टू की पावर फोर मतलब फोर का वन में करेंगे फोर ही आएगा। थ्री की पावर वन और टू की पावर जीरो तो थ्री इंटू वन थ्री होगा, और मेरे भाइयों तीन दूनी छह होगा और दो दूनी चार, चार तीन बारह होगा। ये वाले फैक्टर्स क्या आपको मिले या नहीं मिले मुझे बताइए। One two three six, one two three four six twelve, यही वाले फैक्टर्स थे या नहीं थे जो मैंने ऊपर किए थे, बताइए मेरे भाइयों। यही वाले फैक्टर्स तो मैंने ऊपर किए थे या नहीं किए थे? तो इसका मतलब ये क्या है मेरे भाइयों, ये रिवर्स है, आपको उल्टा प्राप्त हो रहा है मेरे भाइयों। ध्यान देना दोबारा से भाई, टू की थ्री की पावर जीरो की पावर वन होता है और वन की टू, किसी की भी पावर जीरो हो उसका मान कितना होता है मेरे भाइयों, वन होता है। तो भाई वन का वन में मल्टीप्लाई किया वन, और थ्री की पावर जीरो और ये भाई टू की power one, two into one two, और टू की पावर टू फोर, फोर मतलब वन, और थ्री की पावर वन, टू की पावर जीरो, तो थ्री इंटू वन थ्री, और मेरे भाइयों तीन दूनी छह और तीन चौक बारह। बात क्लियर हो गई? तो ये बात आपके मैं समझता हूं कि आपकी समझ में आई होगी। बात क्लियर है? बात इतनी समझ में आई मेरे भाइयों? बताइए। जब इतनी बात समझ में आ गई है तो मैं आगे एक क्वेश्चन और लेता हूं, फिर उसके माध्यम से फिर अपनी बात को हम और बढ़ाएंगे। ध्यान देना, अब मैं और लेता हूं एक और क्वेश्चन और फिर उसके माध्यम से बात को बढ़ा देते हैं आगे। ध्यान देना, मैं लेता हूं आपके पास 2160। क्या करता हूं, 2160 लेता हूं, ध्यान देना, 2160 लेता हूं।
या तो आप इसका वैसे फैक्टर्स करिए गुणनखंड तरीका से, या फिर आप इसको क्या करिए, आवाज में तोड़ दिए। 216 मल्टीप्लाई 10, कोई प्रॉब्लम है मेरे भाइयों? और 216 का जो मतलब होता है वो 6 की पावर क्यू होता है, और 10 को क्या लिख सकता हूं मैं, 5 इंटू टू। कोई प्रॉब्लम यहां तक? अब इसको मैं क्या लिख सकता हूं, इस 6 को दो इन दो तीन में तोड़ सकता हूं, दो इंटू तीन तोड़ सकता हूं कि नहीं तोड़ सकता? बात तो एक ही है ना मेरे भाइयों। भाई 6 को मैं क्या कर सकता हूं, 2 और 3 में, तो क्या होगा भाई, 2 की पावर 3, 3 की पावर 3, 5 मल्टीप्लाई 2, तो कितना हो जाएगा भाई, 2 की पावर 3 और 2 की पावर 1, जिसके पावर कुछ नहीं होता उसकी पावर 1 होती है, ये बात क्लियर है। तो भाई कितना हो जाएगा, 2 की पावर 3 और 1, 2 की पावर 4, ये कितना हो जाएगा भाई, 3 की पावर 3 और ये कितना हो जाएगा मेरे भाइयों, 5 की पावर 1। हो गया कि नहीं हो गया, बताइए मेरे भाइयों, बात क्लियर है? तो मैंने क्या बोला था, आपके पास ये आ गया है, यही तो निकल के आया। आप अब टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स बताने हैं, क्या करोगे भाई, पावर में कितना ऐड करना होता है, प्लस वन, तो 4 plus 1 multiply 3 plus 1 multiply 1 plus 1, तो 4 प्लस 1 कितना हो गया मेरे भाइयों, 5, 3 प्लस 1 कितना हो गया मेरे भाइयों, 4, और ये क्या हो गया, 1 प्लस 1 2, तो पांच चौक बीस, बीस दूनी चालीस। जो नंबर ऑफ टोटल फैक्टर्स आए निकल के, वो कितना आया मेरे भाइयों, 40 आया। वो कितना आया मेरे भाइयों, 40 आया। बात समझ में आई? कितने हो गए मेरे भाइयों, टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स कितने हो जाएंगे मेरे भाइयों, 40 हो जाएंगे। कोई प्रॉब्लम है यहां तक, बताइए भाइयों। अब आगे ध्यान देना एक तरफ आप भाई, ये चीज 216 है, बस 2160 था, तो मैं इसका भाई मैंने इसमें तोड़ दिया 216 गुणा 10। आप चाहते तो फैक्टर्स करके भी तोड़ सकते थे, लेकिन नहीं। 216 का मतलब 6 की पावर क्यूब, 10 का मतलब 5 इंटू दो। मेरे भाइयों इसको 6 को मैं 2 इंटू तीन में भी तोड़ सकता हूं, दो तीन छह, तो भाई ये पावर क्यूब लगी हुई है, तो 2 की पावर क्यूब, 3 की पावर 3, 5 की पावर 1, 2 की पावर 1, तो क्या हो गया भाई 3 और ये कितना 1, तो भाई 2 की पावर 4 और ये कितना हो जाएगा 3 की पावर 3, ये 5 की पावर 1, तो 4 plus 1 5, 3 plus 1 4, 1 plus 1 2, तो कितना हो जाएगा 5 multiply 4 multiply 2 is equal to answer कितना हो गया मेरे भाइयों, 40 हो गया। बात यहां तक क्लियर हो गई होगी, बात सभी के समझ में आ गई होगी। अब ध्यान देना मेरे भाइयों, मैं यहां से बात करता हूं इवन फैक्टर्स की। किसकी बात करता हूं, इवन फैक्टर।
सम गुणनखंड इवन, ध्यान देना, इवन के लिए कुछ नहीं करना है आपको, केवल एक टू की पावर वन बाहर लेना है, मतलब एक टू बाहर लेना है केवल। कितना? एक दो बाहर लो केवल। तो आपको कुछ नहीं करना है, एक दो बाहर ले लो, क्या क्या बचा हुआ है, तो ये भाई यही तो था, तो कितना बचेगा, टू की पावर थ्री, थ्री की पावर थ्री और फाइव की पावर वन। जो कुछ भी है वो एज इट इज रहेगा, केवल आपको कितना बाहर लेना है मेरे भाइयों, टू की पावर वन बाहर लेना है। कितना लेना है मेरे भाइयों, टू की पावर वन बाहर लेना है केवल, ध्यान देना। तो क्या होगा भाई, ये टू बाहर आ गया, इससे कोई मतलब नहीं है। पावर में मुझे कितना ऐड कर देना है मेरे भाइयों, वन ऐड कर देना है। तो three plus one four multiply three plus one four और वन प्लस वन टू, तो कितना हो जाएगा, चार चौक सोलह, सोलह दूनी बत्तीस। ये क्या हो गए मेरे भाइयों, इवन फैक्टर्स हो गए। क्या हो गए मेरे भाइयों, इवन फैक्टर्स कितने हो गए, थर्टी टू हो गए। बात करें आपसे ऑड फैक्टर्स की, किसकी बात करें मेरे भाइयों, ऑड फैक्टर्स की। तो ऑड फैक्टर्स में मेरे भाइयों आपको क्या करना है, दो वाला पूरा हटा देना है, क्योंकि टू की पावर कुछ भी हो, क्योंकि ऑड फैक्टर्स वो फैक्टर्स होते हैं, विषम गुणनखंड वो होते हैं जो दो से भाग नहीं जाए। भाई विषम संख्या क्या कहलाती है, जिसमें दो से भाग नहीं जाए वो विषम संख्याएं कहलाती हैं। तो ध्यान देना, ऑड फैक्टर्स में टू वाला कुछ भी हो, मतलब टू की पावर कुछ भी हो, उसको मुझे बाहर कर देना है। टू की पावर फोर है, मुझे ये बिल्कुल बाहर कर देना है, इससे कोई मतलब नहीं है। क्या क्या बचेगा, थ्री की पावर थ्री मल्टीप्लाई फाइव की पावर वन। तो थ्री में एक ऐड कर दिया मेरे भाइयों फोर, वन प्लस वन टू, तो चार दूनी आठ। ये क्या हो जाएगा मेरे भाइयों, ऑड फैक्टर्स हो जाएंगे। ये क्या हो जाएंगे मेरे भाइयों, मेरे ऑड फैक्टर्स हो जाएंगे, विषम हो जाएंगे, विषम गुणनखंड। बात समझ में आई? मैंने यहां से तीन क्वेश्चन बताए आपको, पहला ये क्वेश्चन, सेकंड ये क्वेश्चन और थर्ड ये क्वेश्चन। भाई पहले मैंने इसके 2160 के प्राइम फैक्टर्स करे, तो भाई 216 गुणा दस, सिक्स की पावर क्यूब भाई, क्योंकि 216 का जो क्यूब होता है वो छह की, छह का क्यूब होता है 216, तो सिक्स की पावर क्यूब मल्टीप्लाई दस का मतलब पांच इंटू दो और छह का मतलब दो इंटू तीन, तो टू की पावर क्यूब और थ्री की पावर क्यूब, पांच की पांच इंटू दो, तो भाई ये क्या हो गया, थ्री प्लस ये कितना टू की पावर वन है, तो थ्री और वन कितना हो जाएगा फोर, और थ्री की पावर थ्री है ये फाइव की पावर वन। पावर में कितना ऐड कर देना है मेरे भाइयों, मुझे वन ऐड करके चलना है, इस बात को याद रखना। पावर में घात में एक ऐड करके चलना है, तो चार और एक पांच, तीन और एक चार, वन और एक दो, तो पांच चौक बीस, बीस दूनी चालीस। उसके बाद इवन फैक्टर्स की बात करेगा तो इवन फैक्टर्स में आपको कितना बाहर ले लेना है मेरे भाइयों, एक बार ले लेना है, मतलब टू एक बार ले लेना है, या टू की पावर वन कह सकते हो।
कितना बचा मेरे भाइयों? एक बाहर ले लिया तो टू की पावर फोर था तो टू की पावर क्यू बचा, थ्री की पावर थ्री, फाइव की पावर वन। तो भाई पावर में कितना ऐड कर देना है वन, तो three plus one four, three plus one four, one plus one two, तो चार चौक सोलह, सोलह दूनी बत्तीस। ये क्या हो गए इसके इवन फैक्टर्स हो गए, समगुणनखंड हो गए। ऑड फैक्टर्स की बात करेगा तो मेरे भाइयों जो कुछ भी होगा टू की पावर कुछ भी हो हम उसको बाहर ले लेंगे, हमें उससे कोई मतलब नहीं है। क्यों? क्योंकि ऑड का ही मतलब होता है जिसमें दो से भाग ना जाए, वही ऑड्स कहलाते हैं। तो भाई टू की पावर फोर मैंने बाहर ले लिया बिल्कुल, थ्री की पावर थ्री और फाइव की पावर वन, तो पावर में वन ऐड कर दिया, three plus one four, one plus one two, तो चार दूनी आठ। बात समझ में आ गई? बात क्लियर है मेरे भाइयों? बताइए यहां तक सभी का डाउट्स क्लियर है? बताइए मेरे भाइयों, कोई प्रॉब्लम है यहां तक? ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन लेता हूं मैं एक और फिर, और उसके माध्यम से फिर हम अपनी बात को आगे बढ़ाते हैं। ध्यान देना, क्वेश्चन कहता है आपसे, मैं चौबीस ही ले लेता हूं, ध्यान देना, ये बात समझ में आ गई मेरे भाइयों? इवन और मैंने तीनों आपको निकालने के तरीके बताए कि उसको कैसे निकालते हैं हम। देखो ध्यान देना, मैं चौबीस ले लेता हूं। देखो बेसिक तो बिल्कुल यही है, एक एक तो वो है कि जो कि मेरे भाई स्वयं है, इट सेल्फ है, सार्वभौमिकता है। एक, दो से भी भाग जाएगा मेरे भाइयों, तीन चार चौबीस, चार से भी जाएगा, छह से भी जाएगा, बारह और चौबीस। कितने हो गए मेरे भाइयों total? One two three four five six seven. कितने हो गए मेरे भाइयों? सेवन हो गए। हुए कि नहीं हुए मेरे भाइयों? ध्यान देना, एक, दो से भी जाएगा, तीन से भी जाएगा, चार से भी जाएगा, छह से भी जाएगा, बारह से भी जाएगा, चौबीस, एक दो तीन चार पांच छह सात। ठीक, कोई बात नहीं, देखते हैं। अब मैं इसका इस तरीका से मल्टीप्लाई करता हूं। किस तरीका से मेरे भाइयों? ये देखो चौबीस के फैक्टर्स तो मेरे भाइयों सात हो गए। अब ध्यान देना, अब मैं बात करता हूं इसके वैसे निकालते हैं तो कैसे करेंगे। वन, दो दूनी चार, दो छक्के बारह, दो तिया छह, तीन एकन तीन, टू की पावर थ्री और थ्री की पावर वन, वन में एक ऐड किया फोर, वन में एक किया तो चार दूनी आठ, इसमें आठ आ रहे वन, दो एकन दो, तीन, फिर चार, फिर छह, सॉरी आठ भी है ना मेरे भाइयों, आठ भी तो है भाई, आठ से भी तो जाएगा, आठ से भी तो जाएगा। तो टोटल कितने हो गए मेरे भाइयों, एट हो गए कि नहीं हो गए? आठ भी तो है ना इसका फैक्टर्स, एक दो तीन चार छह आठ बारह चौबीस। तो ध्यान देना, ये तो बेसिक था, लेकिन मैंने वैसे किया तो दो एक दो, दो दूनी चार और दो छिंगे बारह, दो तिया छह, तीन एकन तीन, तो टू की पावर थ्री और थ्री की पावर वन। और मैंने बोला था पावर में कितना ऐड कर देना मेरे भाइयों, आपको वन ऐड कर देना है। तो थ्री प्लस वन फोर और वन और वन टू, तो चार दूनी आठ। तो जो इसके टोटल फैक्टर्स आए मेरे भाइयों इस तरीका से भी, वो कितने आ गए, आठ आए कि नहीं आए, कितने आ गए थे मेरे भाइयों, आठ आ गए। क्यों, टू की पावर कितना था मेरे भाइयों, थ्री, और थ्री की पावर वन, तो आप जानते हो कितने हो जाएंगे भाइयों, चार तीन और एक और ये दो is equal to आठ। लेकिन बात करूं मैं इवन फैक्टर्स की, किसकी मेरे भाइयों, इवन की, सम की बात करता हूं, तो आप कितना ले लोगे मेरे भाई, दो बाहर ले लोगे या नहीं लोगे बताइए। दो बाहर ले लोगे तो कितना बचेगा मेरे भाई, टू की पावर टू बचेगा नहीं बचेगा, और थ्री की पावर वन रहेगा ही रहेगा। तो भाई तीन और एक, दो और एक तीन, और ऐड कर दोगे एक और एक दो, तो तीन दूनी छह। हुआ कि नहीं हुआ? सम फैक्टर्स कितने हो गए मेरे भाइयों, सिक्स हुए या नहीं हुए? अच्छा, और फैक्टर्स की बात करता वो, किसकी बात करता मेरे भाइयों, और फैक्टर्स की बात करता, विषम की बात करता। तो क्या करोगे भाई, टू की पावर कुछ भी हो आप उसको बाहर ले लोगे, उसके में मतलब ही नहीं है। तो थ्री की पावर वन और वन में एक ऐड कर देंगे, one plus one is equal to two. बात समझ में आई? देखो और इसमें भी दिखा देता हूं, देखो एक और दो, यही और है, उसके बाद कोई भी नहीं है ना। इवन कितने आए थे, छह आए थे, नहीं आए थे? तो देखो इवन एक दो तीन चार पांच और छह है कि नहीं? यहां से मैंने प्रूफ भी कर दिया। बात समझ में आ रही है भाइयों? कोई डाउट्स यहां तक बताइए, किसी भी स्टूडेंट्स का कोई भी डाउट्स यहां तक बताइए, कोई भी डाउट्स हो तो। नहीं है डाउट्स तो मैं आगे बढ़ता हूं, ध्यान देना। कभी कभार वो इस तरीका से भी क्वेश्चन दे देता है। मैंने ये आपको समझाने की कोशिश करी सभी की। अब देखो एक क्वेश्चन लेता हूं अलग, एक अलग क्वेश्चन लेता हूं, ध्यान देना। वो कहता है कि इसके गुणज हो, मतलब इसके मल्टीप्लाइज हो, इस तरीका से क्वेश्चन दे देता है। सत्तावन सौ, सत्तावन सौ साठ के, सत्तावन सौ साठ के गुणनखंड बताइए, गुणनखंड बताइए, गुणनखंड बताइए जो तीस के गुणज हों, जो थर्टी के गुणज हों, बताइए। सत्तावन सौ साठ के गुणनखंड बताइए जो क्या हो मेरे भाइयों, जो वो तीस के क्या हो, गुणज हो। तो ध्यान देना, सत्तावन सौ साठ को कैसे करोगे मेरे भाइयों? या तो एक तरीका है कि प्राइम फैक्टर्स निकाल लो, या फिर दूसरा है कि आप गुणनखंड की तरह वो चीज करो। तो ये क्या होता है, सत्तावन सौ पांच सौ छिहत्तर क्या होता है मेरे भाइयों,
चौबीस का स्क्वायर होता है कि नहीं होता है, मल्टीप्लाई दस।
पांच सौ छिहत्तर किसका स्क्वायर होता है मेरे भाइयों? चौबीस का स्क्वायर होता है। और चौबीस को किसमें तोड़ सकता हूं मेरे भाइयों मैं? आठ आठ या चौबीस, इसकी पावर क्यूब बाई स्क्वायर रहेगा, और दस को फाइव इंटू दो। कोई प्रॉब्लम है यहाँ तक बताइए।
तो क्या करेंगे भाई, ये थ्री का स्क्वायर, ये आठ का स्क्वायर और ये फाइव इंटू टू ही रहेगा। इस आठ को क्या कर सकता हूं मेरे भाइयों, इस आठ को देखो, ये आठ की स्क्वायर जो है इसको टू की पावर थ्री का स्क्वायर होगा कि नहीं होगा, और ये कितना हो जाएगा तीन दूनी छह, तो टू की पावर सिक्स। क्यों? क्योंकि एक फॉर्मूला होता है ए की पावर एम की पावर एन, तो ये होता है ए की पावर एम इंटू एन। ध्यान देना, ए की पावर एम की पावर एन, इसका ये होता है formula is equal to A की पावर एम इंटू एन। तो भाई ये आठ था, तो आठ को मैं क्या कर सकता हूं, दो की पावर क्यू, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, और ये क्या है मेरे भाई स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा तीन दूनी छह, दो की पावर छह। बात ठीक है, बात ठीक है मेरे भाई, क्लियर है। तो कितना हो जाएगा भाई, ये टू की पावर टू रहेगा ही, और ये कितना हो जाएगा भाई टू की पावर सिक्स मल्टीप्लाई फाइव की पावर वन, टू की पावर वन, तो इन टोटल कितना हो गया भाई टू की पावर, भाई ये मल्टीप्लाई है। अब ये इन टोटल मेरे भाइयों कितना हो जाएगा, आप एक चीज ये बताइए। तो भाई देखो ध्यान देना, टू की पावर सिक्स, टू की पावर टू भी है मेरे भाइयों, सॉरी ये थ्री है मेरे भाइयों, ये थ्री है ना, थ्री का स्क्वायर है, टू का नहीं है, ये थ्री का स्क्वायर मल्टीप्लाई टू की पावर सिक्स, टू की पावर सिक्स, टू की पावर वन, कितना हो गया भाई टू की पावर सेवन, थ्री का स्क्वायर और फाइव की पावर वन। यही हो गया कि नहीं हुआ टोटल बताइए, यही हुआ सब कुछ। टू की पावर सेवन और थ्री का स्क्वायर और फाइव की पावर वन। ये बात यहां तक क्लियर है, बात समझ में आ रही है? क्यों? क्योंकि मैंने आठ का स्क्वायर भी बताया था कि टू की पावर सिक्स कैसे हुआ, और उसके बाद ये कितना है भाई टू की पावर सिक्स और टू की पावर वन, टू की पावर सेवन, थ्री का स्क्वायर और फाइव की पावर। ये क्या कह रहा है, तीस के गुणज हो, किसके, थर्टी के गुणज हो। तो भाई थर्टी को मैं कैसे प्राइम फैक्टर्स कर सकता हूं, पंद्रह दूनी तीस, और इसका मतलब क्या हुआ पांच पंद्रह, और ये ये हुआ तीन इंटू पांच इंटू दो। यही हुआ कि नहीं हुआ भाई? कोई तीस के गुणज की बात कर रहा है, वो थर्टी के गुणज की बात कर रहा है वो, समझ में आ रहा है ना? तो क्या करेंगे भाई, तीन इंटू पांच इंटू दो, मैं ये क्या कर लूंगा मेरे भाइयों, बाहर ले लूंगा, तीन इंटू पांच इंटू दो बाहर ले लूंगा, किस में से, जो इसमें है। तो क्या बचेगा मेरे भाई, थ्री कितना है, दो है तो एक बचा, फाइव कुछ नहीं बचेगा मेरे भाइयों, बाहर ले लिया, और टू की पावर कितना बचेगा मेरे भाइयों, सिक्स बचेगा। हाँ भाई बचेगा कि नहीं बचेगा बताइए मेरे भाइयों, क्योंकि फाइव तो बाहर ले लिया, वन है तो वन ही बाहर ले लिया, कुछ नहीं बचेगा। वन में एक ऐड किया टू और सिक्स में एक ऐड किया सेवन, तो आंसर मेरे भाइयों क्या आ जाएगा, is equal to फोर्टीन। कितना आंसर आ गया मेरे भाइयों? चौदह आंसर आ गया। इसके तीस के ऐसे कितने गुणज होंगे? वो मेरे भाइयों चौदह होंगे, फोर्टीन होंगे। बात समझ में आ रही है? बात क्लियर है मेरे भाइयों यहां तक आप सभी की? तो सत्तावन सौ साठ के कितने गुणनखंड होंगे जो तीस के गुणज होंगे? तो सत्तावन सौ साठ को मैंने तोड़ दिया भाई, चौबीस का स्क्वायर होता है पांच सौ छिहत्तर, तो चौबीस का स्क्वायर मल्टीप्लाई दस, और चौबीस को मैंने क्या किया, थ्री इंटू एट तीन आठ चौबीस, इसका स्क्वायर है ही है, दस को मैंने तोड़ दिया पांच इंटू दो, और इस तरीका से ये मैंने पूरा फिर आपके पास एक्सप्लेन किया है। तो इस तरीका से मैंने आपके पास क्या क्या चीजें बताई, टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स निकालना, ऑड फैक्टर्स निकालना, इवन फैक्टर्स निकालना, फिर या पूछे आप इसके मल्टीप्लाई इसके कि इसके कितने ऐसे गुणनखंड होंगे जो इसके गुणज होंगे। इस तरीका से आपसे कभी भी क्वेश्चन पूछे तो मैं सोचता हूं कि आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। और हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे सम ऑफ फैक्टर्स, कि योग कैसे निकालते हैं फैक्टर्स होगा, मतलब सम कैसे निकालते हैं योग। ये तो आज केवल नंबर ऑफ फैक्टर्स की बात करी, लेकिन नेक्स्ट क्लास में सम ऑफ फैक्टर्स की बात करेंगे। केवल आज हम किसकी बात की है, फैक्टर्स की बात की है। और लेते हैं हम क्वेश्चन, और एक क्वेश्चन है उसका आंसर फिर बताइए। एक सौ अस्सी के वही पूरे टोटल फैक्टर्स बताओ, इवन बताओ और, और बताओ। आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन होगा एक सौ अस्सी के। एक सौ अस्सी है मेरे भाइयों, ध्यान देना कितना है, वन एट्टी। तो पहला क्वेश्चन आपसे पूछता है number of factors, number of factors, दूसरा पूछता है even of factors, even factors, third पूछता है ऑड फैक्टर्स। बताइए अब एक सौ अस्सी को या तो आप इसके क्या करो, अभाज्य गुणनखंड करो, प्राइम फैक्टर्स करो, या नहीं जानते हो तो मैंने क्या बोला था, इस तरीका से करो। दो नम अठारह ये, और फिर कितनी बार गया, पैंतालीस बार, फिर कितना तीन से तीन एक पांच पंद्रह और पांच पंद्रह और पांच एक पांच। बात ठीक है मेरे भाइयों, या तो आप प्राइम फैक्टराइजेशन करो या फिर इस तरीका से कर लीजिएगा। तो क्या हो गया भाई, ये कितना हो गया, एक दो, टू की पावर टू, थ्री की पावर टू और फाइव की पावर वन। ये हुआ कि नहीं हुआ? ये इसके क्या हुए मेरे भाइयों, फैक्टर्स आ गए कि टू की पावर टू, थ्री की पावर टू आया कि नहीं आया मेरे भाइयों, फाइव की पावर वन। इसको मैं रफ कर देता हूं।
अब ध्यान देना, नंबर ऑफ फैक्टर्स की बात कर रहा है, किसकी? नंबर ऑफ फैक्टर्स। तो पावर में एक जोड़ दो, दो plus one multiply two plus one multiply one plus one, कितना हो जाएगा भाई? ये हो गया आपका three multiply three multiply two, तीन तिया नौ, नौ दूनी अठारह। ये कितना आंसर हो जाएगा मेरे भाइयों? अट्ठारह हो जाएगा। टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स की बात करी तो हमारे टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स मेरे भाइयों कितने आए? अट्ठारह आए। लेकिन इवन की बात करेगा तो मैंने क्या बोला था, एक दो आप क्या ले लोगे मेरे भाइयों, बाहर ले लोगे। तो बाहर ले लिया, कितना बचेगा? टू की पावर वन बचेगा कि नहीं बचेगा? थ्री की पावर टू है ही है और फाइव की पावर वन। तो ध्यान देना, वन में एक ऐड किया टू, टू में एक ऐड किया थ्री, वन में एक ऐड किया टू, तो तीन दूनी छह, छह दूनी बारह। कितने हो गए भाई टोटल फैक्टर्स? सम जो इवन फैक्टर्स हैं वो कितने हो गए मेरे भाइयों? वो बारह हो गए। बात ठीक है, बात समझ में आ रही है। इवन मतलब सम और मतलब विषम। अब देखो ध्यान देना, ऑड फैक्टर्स की बात करें, ऑड फैक्टर्स में टू का कुछ भी हो, टू का मल्टीपल मुझे लेना ही नहीं है, टू का मल्टीपल मुझे लेना ही नहीं है। तो भाई टू का क्या है भाई, टू की पावर टू बिल्कुल बाहर ले लो, इससे मुझे कोई मतलब ही नहीं है। तो थ्री का स्क्वायर और फाइव की पावर वन। तो मैं जानता हूं वन में एक है, टू में एक ऐड किया थ्री और वन में एक ऐड किया टू, तो तीन दूनी छह। कितना आंसर आ गया मेरे भाइयों? इसके और फैक्टर्स कितने आ गए मेरे भाइयों? सिक्स आ गए। तो इस तरीका से ये क्वेश्चन था कि आपके पास फैक्टर्स पूछे तो पावर में वन ऐड करना ही करना है, उसके बाद मल्टीप्लाई। इवन पूछे तो टू की पावर वन बाहर ले लीजिएगा, ऑड पूछे तो आपको क्या करना भाई, टू का पूरा कुछ भी मल्टीपल हो वो पूरा बाहर लेना है, वो डाटा आपके लिए बेकार है ऑड में। ठीक है मेरे भाइयों, फिर मैंने उसके गुणज भी बता दिए, मैंने आपके लिए कैसे प्रूफ किया कि जो फैक्टर्स होते हैं, फिर प्रूफ के माध्यम से मैंने रिवर्स भी बताया। कल कराएंगे हम sum of factors, even sum of मतलब ऑड का सम, इवन का सम, स्क्वायर का सम, मत सभी के सम कराएंगे कल। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। All the best, thanks class.